गाइज आज की वीडियो में अपन एक स्ट्रेटजी सिंपल डिस्कस करेंगे जिसकी एक्यूरेसी आप 90% तक लेकर जा सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको साथ में कुछ रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे और वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो 90% एक्यूरेसी अगर आप निकालना चाहते हैं इस सेटअप से, दो indicator का यूज़ करेंगे, दोनों indicator बिल्कुल फ्री होंगे tradingview की वेबसाइट पर, ठीक है। ये tradingview की वेबसाइट है, लाइव मार्केट आपके सामने चल रही है, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट आप वॉच कीजिए ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ और रूल्स नोट कर लेना, ठीक है। ज़्यादा नहीं है, दो तीन रूल्स आपको बताएंगे जिनको नोट करना होगा और दो indicator हैं बिल्कुल फ्री हैं। यहाँ पर आपको देखो एक ग्रीन कलर की लाइन दिख रही है, एक वाइट कलर की दिख रही है और एक ये रेड दिख रही है, एक लाइन ये दिख रही है, ठीक है। ये आपको कुछ लाइंस दिख रही हैं, ये indicator है। अब यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर बुलिश सिग्नल मिला, ग्रीन कैंडल बनी, लेकिन अपन अपसाइड की एंट्री नहीं बनाएंगे अभी, ठीक है। कॉल साइड की एंट्री अपन नहीं बनाएंगे। कॉल साइड की एंट्री कब लेनी है, यानी सी कब बाय करना है और पुट कब बाय करना है, पी ऑप्शन कब बाय करना है, वो सब कुछ समझेंगे। स्टॉप लॉस कितना रखना है, टारगेट कितना रखना है, सब कुछ अपन समझेंगे। तो कंप्लीट वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, ठीक है। अभी देखो क्या है, सिंपल है। जैसे बाजार ओपन कहाँ हुआ आज का देख लें अगर अपन, यहाँ पर ग्यारह बीस है और ये ओपन होता है नौ पंद्रह पे, यहाँ पर ये यहाँ ओपन हुआ, ठीक है, नौ पंद्रह। ये वाली कैंडल पर गाइज बाजार जो है आज का ओपन होता है, मार्केट यहाँ पर ओपन होता है, ठीक है, यहाँ पर ओपन हुआ बाजार। अब यहाँ ओपन हुआ तो पहली कैंडल पर तो एंट्री नहीं लेना है, ये नोट कर लीजिए, ये रूल्स लिख लीजिए, पहली कैंडल पर एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है। उसके बाद ध्यान से समझिए, यहाँ पर जब कॉल साइड की एंट्री कब लेनी है, पुट साइड की एंट्री लेने के लिए क्या करना है। पुट साइड की एंट्री के लिए सिंपल समझिए, ये जो आपको दिख रही है लाइन, ये वाली, ठीक है, ये लाइन रेड रहनी चाहिए और यहाँ पर ये जो वाइट कलर की लाइन है इसके नीचे बाजार रहना चाहिए और ये जो सबसे तीसरी लाइन है, ठीक है, तीसरी लाइन है, इसके भी नीचे बाजार रहना चाहिए। इस indicator का आपको फ़ायदा ये होगा, इस सेटअप को देखने का फ़ायदा, सीखने का फ़ायदा ये होगा कि जो कंसोलिडेट बाजार होता है, ठीक है, जब बाजार में कंसोलिडेशन होता है जिसमें कि ज़्यादा लॉस होता है तो उससे आप बच पाएंगे, ठीक है। रेंज बाउंड जो मार्केट होती है उससे आप बच पाएंगे और अगर आप रेंज बाउंड मार्केट में ट्रेड लेते हैं तो आपके स्टॉप लॉस हिट होने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। तो ध्यान से समझिए, रेंज बाउंड मार्केट में नुकसान होता है, यहाँ पर एंट्री ले लोगे थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिखाता रहेगा, फिर एकदम से बड़ा लॉस दिखा देता है, ठीक है, आपके अपोजिट मार्केट चली जाती है। तो ऐसा नहीं होगा, इसको ध्यान से समझिए। अब देखिए पुट साइड की एंट्री कब लेनी है, जैसे यहाँ पर मार्केट ओपन होती है, ठीक है, तो यहाँ पर देखो ये वाली लाइन जो है ग्रीन, ये सॉरी रेड लाइन है और ये ये वाइट लाइन है। तो वाइट लाइन के नीचे यहाँ पर ये वाली कैंडल आती है, ठीक है, और ये रेड लाइन के नीचे भी क्लोज कर जाती है। तो यहाँ पर जो है बेरिश सिग्नल अपन एंट्री बनाएंगे, यहाँ पर एंट्री बनाएंगे और जो पिछला स्विंग होगा वो स्टॉप लॉस रख लेंगे। और उसके बाद एग्जिट कब होना है, एग्जिट होने के दो तीन तरीके हैं। एक तो आप वन इस टू टारगेट लेकर, वन इस टू टू का टारगेट लेकर, ठीक है, अगर आप दस पॉइंट का रिस्क ले रहे हो तो दस पॉइंट का टारगेट, बीस पॉइंट का रिस्क बन रहा है, स्टॉप लॉस बन रहा है तो बीस पॉइंट का टारगेट लेकर आप बाहर हो सकते हो मार्केट से। दूसरा तरीका ये है कि मार्केट को चलने दीजिए, और कब तक चलने दीजिए मार्केट को, तब तक चलने दीजिए जब तक ये वाली लाइन, ठीक है, ये देखिए ये वाला इंडिकेटर जो है इसकी जो लाइन है ये वो ग्रीन ना हो जाए। तो यहाँ आप एंट्री बनाओगे और यहाँ एंट्री बनाने के बाद यहाँ स्टॉप लॉस हो गया और ये अभी तक आप बने हो मार्केट में, यहाँ पर आप एग्जिट कर जाओगे। कहाँ पर? इस वाले पॉइंट पर। ये आपका एंट्री पॉइंट है, ये आपका एग्जिट पॉइंट है, यहाँ पर आप एग्जिट हो जाओगे, ठीक है, ये वाले पॉइंट पर आप एग्जिट हो जाओगे, ये एग्जिट है और ये आपकी एंट्री है। सिंपल आसान तरीके से समझ में आ गया। अब इसमें देखो इंडिकेटर लगाकर अगर पैसा बने ना तो हर कोई पैसा बना ले, उसके साथ में रूल्स होते हैं गाइस, तो रूल्स ज़रूरी हैं, ठीक है। तो ये एंट्री हो गया और ये आपका एग्जिट पॉइंट हो गया। अब यहाँ पर देखो ध्यान से, अगर इसको आप देखोगे कि कितना कैप्चर हुआ है, ठीक है, शॉर्ट पोजीशन और यहाँ से अपनी एंट्री, और एंट्री बनाने के बाद यहाँ तक, यहाँ पर अपन एग्जिट होते हैं, ठीक है, यहाँ पर एग्जिट होते हैं। तो यहाँ आप ध्यान से देखोगे तो वन इस टू ढाई, ठीक है, टू मान लीजिए, ठीक है, वन इस टू टू का लगभग ये टू से ज़्यादा है, यहाँ अपन का स्टॉप लॉस है, वन इस टू थ्री का टारगेट ये अपन को अचीव हुआ, ठीक है। और इसमें लगभग 380 पॉइंट मतलब 400 पॉइंट के करीब करीब कैप्चर होते हैं यहाँ पे, ठीक है। बिल्कुल समझ में आ गया आपको आसानी से। अब यहाँ एक चीज़ और नोट कीजिए, ये आपने पुट साइड की एंट्री समझ ली है, अब कॉल साइड की एंट्री समझ लीजिए। कॉल साइड की एंट्री लेने के लिए ठीक इसके अपोजिट है, ये ग्रीन लाइन है, इसके अपसाइड कैंडल रहनी चाहिए, ठीक है, और ये वाइट लाइन है, इसके अपसाइड रहनी चाहिए, और ये वाला जो है ये ग्रीन रहना चाहिए। जैसे यहाँ पर भी ये ग्रीन बना है लेकिन अभी अपन कॉल की एंट्री नहीं लेंगे, ठीक है, यहाँ पर भी ग्रीन बना है लेकिन कॉल की एंट्री नहीं लेंगे। और एंट्री कहाँ पर नहीं लेनी है ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो एंट्री जहाँ पर नहीं लेनी वो समझिए, कहाँ पर एंट्री नहीं लेना है, ठीक है, वो सबसे ज़रूरी है, तो वो पहले समझ लीजिए, फिर साथ में ये भी समझते हैं कि कॉल साइड की एंट्री कब लेनी है, ठीक है। तो कॉल साइड की एंट्री लेने के लिए गाइज यहाँ आप ध्यान से देखोगे अगर तो आपको क्या दिखेगा, यहाँ पर देखो कॉल साइड की एंट्री, ये देखिए, जैसे यहाँ पर आप देखिए कॉल साइड की एंट्री अपन कैसे बनाते हैं, बिल्कुल सम-, सिंपल समझिए। यहाँ पर देखो वाइट लाइन के अपसाइड, ये वाली लाइन ग्रीन, ठीक है, और ग्रीन के अपसाइड, तो यहाँ पर ये वाली कैंडल पर आपकी एंट्री बनेगी और ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा, ये प्रॉफिट अपन जनरेट करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से आप चीज़ों को अगर समझोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी और आसानी से आप जो है मार्केट में अर्निंग कर पाओगे, ठीक है।
ये कॉल साइड की एंट्री समझ आ गई। जैसे ये देखिए, ये कॉल साइड की एंट्री रहेगी, मतलब ये वाली लाइन जो ग्रीन रह, ये ग्रीन रहनी चाहिए, ग्रीन लाइन के अपसाइड कैंडल क्लोज करनी चाहिए यहाँ पर, और ये व्हाइट लाइन के अपसाइड रहना चाहिए बाजार, ठीक है। अब समझ लीजिए एंट्री कहाँ पर नहीं लेनी है, ठीक है, क्योंकि कहाँ पर लेनी है उससे ज़्यादा ज़रूरी होता है एंट्री कहाँ पर नहीं लेना है। चलिए, तो एंट्री कहाँ पर नहीं लेना है वो समझ लीजिए, सिंपल है, बिल्कुल आसान है। ये वाली रेड लाइन और ये वाली ग्रीन लाइन जो आपको दिख रही है, इसके बीच में अगर बाजार चलेगा तो अपन को एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है, तब अपन एंट्री नहीं बनाएंगे। इस चीज़ को ध्यान से समझ लीजिए। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एंट्री नहीं लेंगे, यहाँ पर एंट्री नहीं लेंगे, ठीक है। तो एंट्री की कंडीशन आपको बता दी है, जब कंडीशन फुलफिल नहीं होती है तो अपन को एंट्री नहीं लेनी है, बस सिंपल समझ लीजिए। क्योंकि अगर गलत जगह एंट्री बनेगी तो मार्केट तुरंत आपके अपोजिट हो जाएगी, और जब मार्केट अपोजिट हो जाएगी तो फिर आपके स्टॉप लॉस हिट हो जाएंगे। अब ये indicator कौन से हैं और इसके अंदर सेटिंग क्या है और इसकी, इसमें रूल्स क्या फॉलो करने हैं वो समझ लीजिए, ठीक है। एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। अब यहाँ पर देखो, ये आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं ध्यान से, ठीक है। तो ये वाला प्रॉफिट अब यहाँ पर ये ग्रीन बन चुका है, अब यहाँ एग्जिट हो जाना है, ठीक है। तो ये प्रॉफिट आप देख रहे हो लाइव मार्केट में आपके सामने indicator कैसे वर्क कर रहा है। साथ में रूल्स को समझिए, रूल्स क्या है, पहले indicator लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, यहाँ से इसको हटाते हैं, ठीक है, रिमूव indicator. अब यहाँ indicator के सेक्शन पर टच करना है और यहाँ पर लिखना है पहला indicator H U double L, ठीक है, हुल। तो यहाँ पर नीचे देखोगे तो हुल स्वीट indicator आता है, ये वाला, ये वाला indicator यूज़ करना है और ये बिल्कुल फ्री है, एक रुपया भी आपको देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ध्यान से समझिए, इस पर क्लिक करेंगे ये लग जाएगा हुल स्वीट, ठीक है। और दूसरा indicator साथ में यूज़ करेंगे V W A P, V WAP, ठीक है, इस पर टच कर दिया। आप सेटिंग क्या करनी है indicator में, ये देखो इस तरीके से ये लग गया। अब यहाँ पर वी वैप की सेटिंग जो करेंगे अपन, ठीक है, यहाँ पर देखिए वी वैप की ये हुल स्वीट है, इसको ऐसे ही रहने देंगे, वी वैप की सेटिंग करनी है और यहाँ टच करेंगे और ये जो कलर है इसको आप यहाँ थिकनेस थोड़ी बढ़ा लीजिए चाहे, और यहाँ पर इसको वाइट कर सकते हैं, जो भी कलर आपके लिए विजिबल रहे उसको कर सकते हैं। और ये अपर बैंड जो है इसको अपन जो है ग्रीन कर देंगे, ग्रीन कलर का, ठीक है। और ये जो लोअर बैंड है इसको अपन रेड कलर का कर देंगे और इसकी थिकनेस भी यहाँ से थोड़ी सी बढ़ा देंगे, बस। उसके बाद इसमें और कुछ आपको नहीं करना है, ठीक है। इसको अनचेक कर दीजिए बस, उसके बाद इसको कर दीजिए ओके। देखिए आपका सेटअप यहाँ पर तैयार हो चुका है और ये बहुत इजी और बहुत सिंपल है। अब इसके साथ में कुछ रूल्स नोट कर लीजिए, ठीक है।
अगर आप रूल्स नोट करना चाहते हैं तो आप लिख लीजिए, बिल्कुल सिंपल। उससे पहले आपको टू ई स्ट्रेटजी बता देते हैं, टू डबल ई, उसकी वीडियो आप देखिए, ठीक है। टू डबल ई स्ट्रेटजी बहुत आसान, बहुत सिंपल है। राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट कैसे आपको लेना है बाजार में, ये आपको टू डबल ई स्ट्रेटजी से समझ में आता है, सीखने को आपको मिलता है। जैसे अगर आप यूट्यूब खोलेंगे ना, आप समझ लीजिए, साथ में रूल्स पेन और कॉपी अगर नहीं है तो ले लीजिए और रूल्स लिख लीजिए, ठीक है। तो रूल्स कैसे आपको यूज़ करने हैं ताकि आप इस सेटअप के बिहेवियर को समझ पाए, क्योंकि सेटअप का बिहेवियर अगर आप नहीं समझोगे तो आप मार्केट से पैसा कैसे बना पाओगे, इस चीज़ को समझो ना, ठीक है। तो सेटअप के बिहेवियर को समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, और जब तक सेटअप के बिहेवियर को नहीं समझोगे तब तक मार्केट से पैसा बनेगा नहीं। और यहाँ पर आपको लिखना है टू डबल ई, ठीक है। टू डबल ई स्ट्रेटजी लिखकर अगर आप सर्च करते हो तो यूट्यूब पर आपको बहुत सारी वीडियोस मिलती है, लेकिन अपने चैनल का नाम ध्यान रखना, ठीक है। अर्निंग ब्रांच चैनल का नाम है। ये वाली वीडियो देखिए, ये वीडियो आप देख सकते हैं, ठीक है। ये वाली वीडियो जो आपके सामने आ रही है, कौन सी, ये वाली वीडियो, ठीक है, टू डबल ई, ये देखिए, ये वाली वीडियो आप देख सकते हैं, टू डबल ई स्ट्रेटजी, ठीक है। ये ये देखिए, ये, ये लगा हुआ है थंबनेल और ये है टाइटल, आपकी ज़िंदगी बदल देगी two E strategy daily target hit, ठीक है। और ये लाइव ट्रेड दिखाया है, मतलब डेली ऐसा नहीं कि डेली टारगेट ही मिलते हैं, एसएल नहीं होते, एसएल भी होते हैं, लेकिन एसएल बहुत छोटे हैं, पाँच पॉइंट से तीस पॉइंट के बीच में, पाँच पॉइंट से तीस पॉइंट के बीच में एसएल है। और ये देखिए, ये वाली स्ट्रेटजी, ये टू ई, ये आप लाइव वीडियो देख लीजिए। अगर आपको अच्छी लगी और आप सीखना चाहें तो आप कॉल कर सकते हैं नौ सौ निन्यानवे दो सौ बीस सत्तासी तिरसठ, triple nine double two zero eight seven six three. बोले गए नंबर पर ही यकीन करना, बोले गए नंबर पर ही यकीन करना, लिखे हुए नंबर पर यकीन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ध्यान से समझिए स्कैमर बहुत हैं, अपने नाम से फेक चैनल बहुत बने हुए हैं, तो उनसे बचकर रहना, ठीक है। वो स्कैमर है, उनसे अपना पैसा बचा कर रखना। देखो, टेलीग्राम से जुड़ना है तो टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, व्हाट्सअप चैनल से जुड़ना है तो व्हाट्सअप चैनल का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, सिर्फ वहीं से जुड़ना, कहीं और से जुड़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कहीं और से जुड़ोगे तो फिर दिक्कत रहेगी, ट्रैप हो जाओगे। वीडियो अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ आ गई होगी, वीडियो अच्छी लगी है। अच्छा, इसका रूल लिखिए, इसका रूल ज़रूरी है। रूल इसका सिंपल है, अगर आप इस सेटअप का यूज़ करना चाहते हैं तो 30 ट्रेड जो है बैक टेस्ट करनी है और इसमें आपको 30 ट्रेड जो है पेपर ट्रेड करनी है। पेपर ट्रेड करना है, आप ध्यान से समझना पेपर ट्रेड करना कैसे है। पेपर ट्रेड करना है वन लॉट से, वन लॉट से, और डेली ट्रेडिंग जर्नल तैयार करना है, मतलब लिखना है अपने ट्रेड को। ये रूल है, 30 पेपर ट्रेड जब तक नहीं करोगे सेटअप के बिहेवियर को समझ नहीं पाओगे, और जब तक समझ नहीं पाओगे तब तक आपके लिए सेटअप वर्क नहीं करेगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।